दोस्तों, अगर आप भी दो मिनट में अपने पीले दातों को सफेद बिलकुल मोतियू जैसा चमकाना चाते हैं, तो आज का मेरा यह रेमिडी ज़रूर ड्राए करें ये आपके दातों काना सिर्फ पीला पंदूर करेगा बलकि अगर आपके दातों में से खून आता है आपके मूँ में से बद्बू आती है तो ये सारी समस्याइं भी बिल्कुल जड़ से खतम हो जाएंगी इसके सासथ आपको जो ठंडा गरम लगता है दातों में वो लगना भी बंद हो जाएगा तो देरी किस बात की फटा फट से जानते हैं इस रेमीडी को बनाना कैसे है लेकिन उससे पहले मैं आपसे कुछ इंपॉर्टन बाते शेयर करना चाहूंगी देखें अगर हम किसी इंसान से बात करते हैं तो हम लोग क्या करते हैं हर कोई सबसे पहले घर से जब निकलता है तो ब्रश करे ना करे लेकिन अपने कपड़ों को अपने जूतों को अपने बालों को बहुत अच्छे से प्रेजेंटेबल बना कर जाता है लेकिन ऐसे में अगर आपके दाथ पीले हो या उनमें से स्मेल आए तो सामने वाले पर इंप्रेशन क्या ज जब हम जब किसी से बात करते हैं, तो उसकी हर एक चीज एकदम अच्छी होनी चाहिए, मैं भी यह चाहती हूँ कि आप लोग एकदम perfect और fine दिखें अगर आप top to bottom अच्छे बनके जा रहे हैं तो आपके पीले दात की जगा आपके सफेद दात हो जाएं और जो आपको ठंडा गरम लगता है वो भी ना लगे लेकिन हम में से बहुत सारे लोग क्या गलती करते हैं अपने दातों के पीले पन को दूर करने के लिए अपने confidence को बढ़ाने के लिए dentist के पास जाते हैं और dentist से अपने दातों की सफाई करवाते हैं आपको पता है जो डेंटिस हमारे दातों पर वो machine चलाते हैं तो हमारे दातों की उपरी परत जो हमारे दातों को protection देती थी थी ठंडे और गरम से जो protection देती थी कि हम easily कोई भी चीज खाएं तो हमारे दातों में से खून नहीं आएगा वो परत वो layer उस सफाई करने पर हट जाती है आपके दात वाइट तो रहते हैं लेकिन आपके दातों में से खून आना आपके कोई भी अगर आप चीज खाते हैं तो आपके दातों में दर्ध होना ये सारी समझ से आए ठंडे गरम की इतनी तेज लगने लगती है कि कोई limit ही नहीं रह जाती और आपकी जो जड़े होती हैं दातों के मसूरे जो होते हैं वो दात धीरे-धीरे धीले पढ़ने लगते हैं कमजोर होने लगते हैं क्योंकि आपने normal परत जो भगवान ने बना के दी थी जिससे हमें ठंडा गरम नहीं लगता था हमारी सारी problem हमें face नहीं करनी परती थी वो परत ही आपने हटवा दी सफाई करवा दी तो आपको ये सारी तकलीफे face करनी परती है तो इससे अच्छा है कि कोई भी dentist के पास जाने के बाद पैसे खर्च करने के बाद भी आपको ये सारी तकलीफे हो तो क्या फाइदा अगर आप ये वाला नुस्खा अजमा लेंगे तो आपको कोई डेंटिस की ज़ुरत नहीं पड़ेगी और आपके सफेद दात आपको मिल पाएंगे जिसके लिए आपने क्या करना है तीन से चाल लसून की कलिया लेनी है उनको ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेना है ग्राइंड करने के बाद उसमें अड़ करना है आधा मीमबू का जूस साथ में उसमें अड़ करना है थोड़ा सा अपना कॉल गेट जो भी आप पेस्ट करते हैं वो और साथ में हमें उसमें एड़ करना है चुटकी भर कस्तूरी हल्दी, इन सब को अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए, मिक्स करने के बाद अपने टूद प्रश से अपने दातों पे अच्छे से ब्रश करिए, इस पेस्ट को आप सारे मुँ में अच्छे से लगाईए, ब्रश आपको जो ठंडा गरम की समस्या थी वो भी दूर हो जाएगी, तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, अपना एक्स्पीरियंस कमेंट के थूर और अपना प्यार जरूर जाहिर करिएगा, वीडियो को जम कर लाइक और शेर करना तो बिल्कुल भी मत भूलेगा, ऐसी ही ह अमेशा आपके लिए कुछ बहतरीन लाती रहूंगी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाई, टेक केरें, स्टे हल्थी